हुआ है हुआ है ये लिक वेडियो तो गाइज आज की इस वीडियो में आपको एक मिनी वाटा क्लासिक एड़ी बल्फ की काफी ज्यादा ब्राइटनेस्ट होने वाली है और गाइस जो की इनवर्टा है वह भी काफी द्रांप्राइब तक का बैक अब दीसा है तो गाइस कुछ जिन से में प्रसली नहीं आ रही थी में तब यह थी थोड़ी सही होगे प्रसली वीडियों तो चलिए शुरू करते हैं वह साबसे पहले यहां एक पीवीसी का पाइप ले लेना है यह मेरे कुछ पूजेक्ट का पड़ा था तो मैं इसका यूज कर रहा हूं तो मैं इसकी मेजरमेंट मैं आपको बता दे रहा हूं जिसकी लंबाई है वो तैन सेंट्मेटर है उसकी चौड़ाई है वो 4 cm उसमें आप देख सकते कि लंबा सा एक होल है तो आपको यहां भी एक गुरूप कटिंग कर लेना है यहां देख सते मैंने इसमें गुरूप कटिंग कर ली है तर आपको करना क्या है जो इस ट्राइब को मार्केट में स्वेच और जैक मिलते हैं आपक देख है उसको कि में इस राफ होगाई सकते और दूसरी बैटरी ओर ते मेदे सकते हुआ मैं सफार जो मुछ की यहर। यहां द एक सकते guys मैंने इसको चिपका लिया है चिपका लेने के बाद हम इसको फेवी के की HELP से स्वेच और जैक के उपा हमें थोड़ा फेवी के की डाल दूँब ढ़िए स्वेच और जेक निकलेना PADD अmart मैंने इसको जेके कर लिया है आंदे क्या करूँगा मैं今 एसके Connection मैं complete कर लेता हूं कि आई कि देघार मैंने से ढ़ाय से निकाल depende कर लिए है तो मेंने सो पीछ एसे को तो आए निकाल ला हम स्कुने प्रेस माइनस की दोवाय निकाल लिये थे फिर आपको करना पीवी सीट लेना है और इसका जो ऊपर आपको अच्छी तरीके से लगा लेना है यहां दे सकते हम मैं इसको फेवी कि हैल्प से यहां में लगा लेता हूं कि देख सकते गाइज मैंने इसको चिपका लिया चिपका लेने के बाद आपको करना क्या है सेंट पेपर की हैल्प से आपको उसको थोड़ा फिनीशिंग कर लेना है तो मैं यहां पर देख सकते मैंने इसकी फिनीशिंग तरीके से कर ली है आपको भी कर लेना है पर इसके बा कर लेता हूं कि यहां देख सकते मैंने इसके कनेक्शन कर लिए हैं अब गाइज मैं इसको अपने इसाब से एज़ेस्टमेंट कर लेता हूं कर लेने के बाद मैं इसको फेहां फेवी कि है पसी चेप कर लेता हूं आप चाहिए तो स्कुष्क्रो की यह पसी चिपका सकते लिकने मैं फेवी कि हैल पसी चिपका रहा हूं आपको यह अच्छी तरीकर चिपका लेना चिपका लेके बाद देख सकते हैं अपना इंवाटर बन के रेडी हो चुका है अब इसका अपनको बल्फ बनान आपको निकलती है आपको वह ले लेना है मैंने छोटा सा कट लगा लिया था वायर निकालने के लिए एक होल दिया रहे था तो मैं इसको मेजेमेंट करके नहां में इस नट और बॉल्ट की हैल पसे इसको में नहां पे टाइड कर लिता हूं में इसको टाइड कर लिया है टाइड कर लेने के बाद जावी जो देखर आया मैं बल फले लिया हूं बल्फ लेने के बाद यहां जो हलका सा वायर निकालने के लोट दिया था तो मैं इसको रहां पे वायर हलका सा निकालके मैं एडिडी बल्फ को यहां पर दबा लेता हूं अब जो यहां पर दो पॉइंट देख रहे हैं वहां पर मैं दोनों वायर शूडर कर देता हूं यहां देख सकते हैं, मैंने इसमें दोनों वाइस ओडर कर दिया, अब जो उपर का जो कैप रहता, इसको भी मैं लगा लेता हूँ कि अबना वर्फ अब देड़ी हो चुका है, यहां इसके अंदर में इसको लगा लेता हूँ, लेकिन टेस्ट करने से पहले आप इसके तुर्फ इसमें इक्सास देख रहे हैं कि अब जो चुका जो आप आप इसको आपको अंधियरे में चेक करके देखा रहा है, यहां देख सकते हैं पूर्वा अंधियरा कल लिया है, जैसे इसको ओन करते कॉफी इच्छी इसकी ब्राइटनेस्ट है, वह आप इससे स्टड़ी वगारा भी कर सकते हो, वह आप देख सकते हैं, आप इस वीडियो भी बना सकते हो, तो यहां देख सकते हैं, कॉफी जाद उसने ब्राइटनेस्ट कर ली है, इसकी एक बात और बताओ, इसका बैक अप है, वह तीन हिंटे तक इसका बैक अप चला है, मैं इसकी वीडियो कंप्लीट करने के बाद मैं इसको देखा तो काफी ज़्यादा इसका बैक अप था, और गाईज यह ब्राइटनेस के मावने काफी ज़्यादा है, और मैं आपको यह वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और गाईज इस वीडियो को लाइक जरू कर देना, और प्लीज चैनल पे पहली बाद आए तो को लाई है, और देना, और गाई